आज का topic Mass Variation With Velocity है। ये भी an application of Lorentz transformation है। तो इसको समझने से पहले कुछ चीज़ें जान लें पहले आ, मास के बारे में। अगर आपने न्यूटन सेकेंड लॉ पढ़ा होगा, न्यूटन सेकेंड लॉ, हालाँकि सभी ने पढ़ा होगा Newton second law. Newton second law ये कहता है कि the rate of change of momentum is equal to force, यानी कि किसी ऑब्जेक्ट पर अगर हम फोर्स लगाएँगे तो उसके मोमेंटम में बदलाव होगा, चेंजेस आएँगे टाइम के हिसाब से। और इसको और इलेबोरेट करते हैं। मोमेंटम यानी P is equal to, where P is equal to M V, M is mass और V is velocity. इसको हम यहाँ रखें इस फॉर्मूले में, then F is equal to D by D T M V. यहाँ ध्यान देने लायक बात यह है कि न्यूटोनियन मैकेनिक्स में यानी क्लासिकल मैकेनिक्स में, in classical mechanics, mechanics mass is always constant, यानी कि किसी भी दशा में मास में कोई परिवर्तन, द्रव्यमान में या मास में कोई परिवर्तन नहीं होता है, यानी कि m is constant रहेगा, does not change, mass change नहीं होगा। ऐसे कंडीशन में मास अगर कांस्टेंट है तो ये बाहर आ जाएगा इक्वेशन के, F is equal to m d v by d t, F is equal to M A. ये आपका न्यूटन सेकेंड लॉ है जो ये बताता है कि m is always constant, लेकिन ये तब के लिए सही है जब स्पीड आपकी नॉर्मल हो यानी कम हो। लेकिन जब स्पीड बढ़ती है फास्ट, यानी कि जब आपकी वेलोसिटी, ये जो वेलोसिटी है ये वेलोसिटी सी को अप्रोच करती है, उस कंडीशन में मास कांस्टेंट नहीं रह जाता, then mass also changes. अगर हम प्रीवियस लेक्चर देखें तो इससे पहले जो हमने बताया था कि जो फंडामेंटल प्रॉपर्टीज़ हैं किसी ऑब्जेक्ट की, किसी की बॉडी की, वो उसका लेंथ है, टाइम होता है, मास होता है। तो फंडामेंटल प्रॉपर्टीज में लेंथ Length is also change with respect to velocity in relativistic mechanics, जिसका फार्मूला हम लोगों ने दिया था L equal to L zero under root one minus V square by C square. Similarly time, ये भी एक फंडामेंटल प्रॉपर्टी है, time is also change with respect to velocity in relativistic mechanics. Time is equal to दिया था del T zero by under root one minus V square by C square. But obvious है कि मास, जो ये भी एक फंडामेंटल प्रॉपर्टी है, should also be change with respect to velocity. अब ये यहाँ क्या फार्मूला होगा, इसी फार्मूले को हमको ड्राइव करना है। यहाँ पर Mass Variation का क्या फार्मूला होगा, इसी को हमें डिराइव करना है कि मास वेलोसिटी के साथ कैसे चेंज होता है, यानी कि Mass Changes With Velocity. हमें इसी के फार्मूले को डिराइव करना है जिसका नाम Mass Variation With Velocity है। तो इसको करने के लिए जिन कॉन्सेप्ट की जरूरत पड़ेगी वो हम बता रहे हैं आपको। सो, तो पहले डेफिनेशन देख लें इसकी। When a body of mass m0 moves with very high speed v approaches to c, then its mass increases by a factor of 1 by under root 1 minus v square by c square. यानी कि अगर किसी ऑब्जेक्ट का मास m0 है और इस वेलोसिटी से मूव कर रहा है तो उसका मास इंक्रीज कर जाएगा और जो मास आएगा वो m is equal to m0 by under root 1 minus v square by c square. ये Mass Variation फार्मूला है, जहां पर m0 यह आपका रेस्ट मास है। रेस्ट मास का मतलब जब आपकी ऑब्जेक्ट, आपकी बॉडी रुकी हुई हो किसी फ्रेम में, रेस्ट मास।
और m relativistic मास जो ऑब्जर्व किया जाता है, रिलेटिविस्टिक मास। तो ये फार्मूला है जो Mass Variation का फार्मूला है, इसे हमें ड्राइव करना है। मास किस तरीके से वेलोसिटी के साथ चेंज करता है। तो इसको करने के लिए हमें जो कॉन्सेप्ट चाहिए उसका नाम है law of conservation of momentum. इसी कॉन्सेप्ट के जरिए हम इस फार्मूले को डिराइव करेंगे। आइए देखते हैं। इमेजिन कीजिए कि ये आपका एक फ्रेम है एस डैश, जो कि मूव कर रहा है we velocity से, तेजी से मूव कर रहा है, और इस मूव करते फ्रेम में दो ऑब्जेक्ट हैं, दो बॉल ले लीजिए, एक बॉल ये हो गया ए, और एक सिमिलर इसी साइज का बिल्कुल लगभग आइडेंटिकल दूसरा बॉल ले लिया हमने बी। ये बॉल इसकी तरफ आ रहा है you dash velocity के साथ, और ये बॉल इसकी तरफ अप्रोच कर रहा है माइनस you dash velocity के साथ, यानी कि दोनों बॉल एक दूसरे की तरफ अप्रोच कर रहे हैं। तो इसको इस तरह लिख सकते हैं, A and B are two identical balls with mass m1 and m2, यानी कि इसका मास हमने m1 मान लिया और इसका मास m2 मान लिया। They are approaching to each other, दोनों बॉल एक दूसरे की तरफ आ रहे हैं each other with same velocity u dash. बस डायरेक्शन चेंज है, इसलिए इसका माइनस you हो गया और इसका प्लस you हो गया। दोनों एक दूसरे की तरफ अप्रोच कर रहे हैं। Both are moving in a frame S dash जो कि we velocity से मूव कर रहा है। अब अगर हम इन दोनों को, जो दोनों बॉल मूव कर रहे हैं, इनको हम किसी ऐसे फ्रेम से देखें जो रेस्ट में हो। मान लीजिए ये हमारा दूसरा फ्रेम है, ये फ्रेम है रेस्ट रुका हुआ है, यहाँ से हम देखें तो हमको इनकी वेलोसिटी क्या नजर आएगी। आप इसको इस तरह सिचुएशन समझिए कि अगर आप मान लीजिए ट्रेन में हो, एक ट्रेन चल रही है आपकी, एक ट्रेन चल रही है और इस ट्रेन में दो बॉल एक इधर से आ रही है, ये ट्रेन आपकी भी वेलोसिटी चल रही है, ट्रेन की वेलोसिटी भी है, एक बॉल इधर से आ रही है और एक बॉल इधर से आ रही है, ए वन ए बी दोनों बॉल्स हैं। और हम यहाँ प्लेटफॉर्म पे खड़े होकर अगर बॉल को देखें तो हमको इसकी वेलोसिटी क्या नजर आएगी, तो इसी को हमें चेक करना है। अकॉर्डिंग टू फ्रेम एस, अगर हम एस से देखें यहाँ से तो हमको इसकी वेलोसिटी क्या नजर आएगी, the velocity appeared for ball A जो नजर आएगी वो U one is equal to U dash plus V upon one plus U dash V by C square. ये कहाँ से आया? ये वेलोसिटी एडिशन फार्मूला जो इससे पहले बताया गया था वहां से आया। दो वेलोसिटी को कैसे हम ऐड करते हैं, एक वेलोसिटी ये और दूसरी वेलोसिटी ये। Velocity addition formula. Similarly the velocity appeared for ball B, दूसरी बॉल के लिए जहां पर u dash है वहां पे माइनस u dash रख देंगे और u1 की जगह u2 हो जाएगा, तो उसकी वेलोसिटी को क्या नजर आएगी, जहां पे u dash है वहां पे माइनस u कर दें, u dash plus v upon one minus u dash v by c square. ये दोनों वेलोसिटीज होंगी equation number one, equation number two, जो हमको नजर आएंगी अगर हम यहां से देखें तो। अब अगर मान लीजिए ये दोनों बॉल आपस में आ रहे हैं और दोनों एक दूसरे को स्ट्राइक करते हैं, कोलाइड करते हैं, कोलाइड करने के बाद दोनों की वेलोसिटी सेम है तो दोनों कोलाइड करके ये आपस में पैक हो जाएंगे, एक, एक बॉडी हो जाए, एक बन जाएंगे और टोटल मास इनका होगा M one plus M two. After collision अगर हम करें आफ्टर कोलिजन मास हो जाएगा m1 one plus M two और दोनों वहाँ पे आके रुक जाएँगे क्योंकि दोनों की वेलोसिटी अलग डायरेक्शन में है और सेम है, अपोजिट में है, इसलिए दोनों आकर के रुक जाएँगे, स्टक कर जाएँगे। लेकिन इसी बॉल को यहाँ से अगर हम देखें तो ये दोनों जो ऑब्जेक्ट बनेगा, एक बॉल बनेगा ये ए प्लस बी का, ये दोनों we velocity से मूव करते नजर आएँगे अगर हम यहाँ से देखें तो। दोनों बॉल इस फ्रेम में, इस फ्रेम में रुक जाएँगे, मगर अगर हम रुके हुए देखें तो दोनों हमको इस फ्रेम के साथ मूव करते नजर आएँगे। तो यहाँ पे हम अगर लगाएँ फार्मूला कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम का, तो कुछ इस तरह होगा। After strike the ball comes to rest in frame S dash, but लेकिन but they appear to move with velocity S dash as viewed from rest frame S. तो अगर हम अप्लाई करें यहाँ पे मास लॉ कर ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम का, then applying law of conservation of momentum, moment conservation का मतलब लड़ने से पहले और स्ट्राइक करने के बाद दोनों का मोमेंटम सेम होना चाहिए। Momentum before collision is equal to momentum after collision, दोनों कंडीशन में मोमेंटम सेम होना चाहिए। तो अब ये देखते हैं कि पहले क्या था और अब बाद में क्या हुआ। लड़ने से पहले दोनों बॉल लड़ने से पहले m1 momentum m1 u1 plus m2 u2 दोनों अलग थे। लड़ने के बाद दोनों एक दूसरे के साथ अटैच हो जाते हैं, m1 plus m2, लेकिन उनकी वेलोसिटी जो नज़र आती है वो v नज़र आती है। तो ये आपका Mass Variation, uh, law of conservation लगेगा यहाँ पे। अब इस जगह पे जो हमने अभी इक्वेशन नंबर वन लिया था, यहाँ पे वैल्यू रख देंगे u1 की, u dash plus v upon one plus u dash v by c square plus m two minus u dash plus v upon one minus u dash v by c square. ये वैल्यू रख दिया इक्वेशन नंबर वन और टू से, is equal to m one plus m two v. यहाँ पर एम वन है और यहाँ पर एम वन है, हम एम वन को एक साइड में ले ले रहे हैं और एम टू को दूसरे साइड में। तो एम वन यहाँ लिखा हमने, एम वन, यहाँ बचा u dash plus v upon one plus u dash v by c square, और ये एम वन इधर आ जाएगा तो माइनस we हो जाएगा। ठीक उसी तरीके से ये एम टू वाला पोर्शन उस तरह ले जाएंगे, तो यहाँ पे हमने एम टू लिखा, वी पहले से था, और ये पोर्शन उधर जाएगा माइनस के साथ, minus u dash plus v by one minus u dash v by c square. ये इक्वेशन हुआ। इसको और थोड़ा सॉल्व करें, इसमें थोड़ा मैथमेटिक्स ज़्यादा है, calculation. M one one plus u dash v by c square common ले लिया, u dash plus v minus v one plus u dash v by c square, इसका एलसीएम हो गया। ठीक उसी तरीके से इधर हो जाएंगे, m two v one minus u dash v by c square minus u dash plus v divided by 1 minus u dash v by c square. इसको सॉल्व करें, u dash plus v minus v minus u dash v by c square यहाँ आएगा, डिनोमिनेटर सेम रहेगा, 1 plus u dash v by c square. Similarly m2, इसको ब्रेक कर दें, v minus u dash v by c square minus minus plus u dash minus v by under root, uh, sorry, 1 minus u dash v by c square.
ये आया, यहाँ से ये दोनों कैंसिल हो जाएगा, वी वी, ऊपर बचा M one U dash minus U dash V by C square divided by 1 plus U dash V by C square and M2 is equal to U dash minus U dash V by C square by 1 minus U dash V by C square. Nominator का पूरा पोर्शन सेम है, ये पूरा कैंसिल आउट हो जाएगा और इस तरह बचेगा m1 by m2, नीचे आ जाएगा, ये ऊपर चला जाएगा, is equal to 1 plus u dash v by c square divided by 1 minus u dash v by c square. ये इक्वेशन मिला, तीसरा इक्वेशन। अब हमको इसकी और इसकी वैल्यू पता करनी है कि ये कितना होगा। इसके लिए डायरेक्ट मेथड कोई नहीं है, इसके अलावा हम ट्रिक अप्लाई करते हैं। ट्रिक इन द सेंस कि इससे पहले जो हमने इक्वेशन 1 देखा था, इक्वेशन 3 को मैं कॉर्नर पर लिख दे रहे हैं यहाँ पे, m one by m two is equal to 1 plus u dash v by c square divided by 1 minus u dash v by c square. ये इक्वेशन नंबर 3 है, इसको हमने कॉर्नर पर लिख दिया और ये हमने मिटा दिया इसको यहाँ पे। अब यहाँ इसको निक-, इसको सॉल्व करने के लिए हम ट्रिक का इस्तेमाल करते हैं। Question 1, u one is equal to u dash plus v by 1 plus u dash v by c square, ये था, इसको हमने होल स्क्वायर कर दिया, squaring both side, whole square कर दिया तो u one square is equal to u dash plus v whole square by 1 plus u dash v by c square का होल स्क्वायर, ये कर दिया। अब इसमें हमने सी स्क्वायर से डिवाइड कर दिया, ये ट्रिक बेस, बेसिस पे है, dividing by c square both side, c square से डिवाइड कर दिया तो u one square by c square is equal to 1 by c square u dash plus v whole square by 1 plus u dash v by c square whole square.
अब इन दो, इसमें इसको हमने एक से सब्ट्रैक्ट कर दिया, subtracting, subtracting from one both side, यानी कि one minus u one square by c square is equal to one minus one by c square u dash plus v whole square upon one plus u dash v by c square whole square. इतना किया, इसको सिंपल करते हैं थोड़ा और सिंपल करते हैं। One minus u one square by c square is equal to LCM ले लेंगे, इसको सॉल्व करें। एलसीएम लिया हमने यहाँ पे, सिर्फ ये portion one plus u dash v by c square का होल स्क्वायर, ये एलसीएम ले लिया यहाँ पर, तो बचेगा one plus u dash v by c square whole square minus one by c square u dash plus v whole square. इसको सॉल्व करें, सिंपल करें इसको, one plus u dash v by c square whole square, और इसको पूरा ब्रेक कर दें, one plus u dash square v square by c की power four plus two u dash v by c square, और इसको भी ब्रेक कर दें, u dash square by c square minus v square by c square minus two u dash v by c square. यहां से देखें ये पोर्शन दोनों कैंसिल आउट हो जा रहा है, one, one minus v square by c square एक साथ ले लिया, minus u dash square by c square यहां पर है, और plus u dash square v square by c के पावर फोर ये बच गया, divided by one plus u dash v by c square whole square.
यहाँ पर one minus v square by c square है और यहाँ हमने ये चीज कॉमन ले लिया, u dash square by c square common ले लिया, तो यहाँ पे बचेगा one minus plus plus minus v square by c square divided by one plus u dash v by c square whole square. इसको वापस सॉल्व करते हैं, इसको मिटा दे रहे हैं। Now R one minus u one square by c square is equal to, ये दोनों कॉमन है, इसको हम one minus v square by c square ले लें और दूसरे ब्रैकेट में one minus u dash square by c square बचेगा divided by one plus u dash v by c square whole square. और इसको हम चेंज कर दें, one plus u dash v by c square whole square is equal to one minus v square by c square one minus u dash square by c square divided by one minus u one square by c square और one plus u dash v by c square is equal to होगा, अंडर रूट ले लेंगे इसका, तो ये हो जाएगा पूरा under root one minus v square by c square one minus u dash square by c square by one minus u one square by c square. ये इक्वेशन नंबर फोर हो गया। हमने इसको स्टार्ट किया था इक्वेशन नंबर वन का स्क्वायर करके। सिमिलरली अगर हम इक्वेशन नंबर टू को स्क्वायर करें तब क्या आएगा, सिमिलरली फ्रॉम इक्वेशन टू, यानी कि फॉर सेकेंड बॉल जो बी बॉल थी उसके लिए अगर हम करें तो सेम इक्वेशन ऐसे आएगा, बस चेंज करना ये होगा कि place minus u dash at u dash and u two at u one. जहां पर you dash है वहां पर माइनस you dash कर देंगे और जहां पर you one है वहां पे माइनस you, you to कर देंगे, तो सेम इक्वेशन आएगा सेकेंड बॉल के लिए। तो ऐसी कंडीशन में चेंज कर देंगे इसको। अगर इक्वेशन नंबर टू को आप स्क्वायर करें तब क्या आएगा, one minus u dash v by c square, जहां पर you dash है वहां पर माइनस you dash कर दीजिए, इसमें कोई चेंज नहीं आएगा।
जहाँ पर you dash माइनस करेंगे, माइनस माइनस का प्लस हो जाएगा, one minus u dash square by c square, square में से कोई चेंज नहीं आएगा, अपान वन माइनस जहाँ पर यू है, you one है, वहाँ पर you to कर देंगे, u two u two square by c square. Equation number five. अब ये इक्वेशन नंबर फोर है और इक्वेशन नंबर फाइव, इन दोनों की वैल्यू जो ये और ये आई, इन दोनों को हम उठा के इसमें रख देंगे इक्वेशन नंबर थ्री में। Then from equation three m one by m two is equal to, इसकी जगह पे ये इक्वेशन यानी कि under root one minus v square by c square, one minus u dash square by c square divided by one minus u one square by c square, और इसकी जगह पर ये इक्वेशन आएगा under root one minus v square by c square, one minus u dash square by c square divided by one minus u two square by c square. ये आया हमारा इक्वेशन। इसमें नॉमिनेटर दोनों में सेम है तो दोनों कैंसिल आउट हो जाएँगे, ये पूरा पोर्शन कैंसिल हो जाएगा, ये इससे और इससे कैंसिल हो जाएगा, जो बचेगा वो m one by m two is equal to, ये पोर्शन ऊपर चला जाएगा, under root one minus u two square by c square divided by one minus u one square by c square. ये इक्वेशन बचा हमारे पास, फाइनल इक्वेशन। अब इसको थोड़ा इलेबोरेट करते हैं, चेंज करते हैं। इमेजिन हमने मान लिया, इमेजिन द सेकेंड बॉल, जो कि सेकेंड बॉल है, सेकेंड बॉल यानी कि ball B, ball B is at rest, यानी कि जो सेकेंड बॉल थी उसको हम अगर रेस्ट पे मान लें, then अगर रेस्ट का मतलब इसकी जो वेलोसिटी थी यू वो टू, ये जीरो हो जाएगी, एंड अगर रेस्ट में है तो इसका मास हमने एम टू को हमने रेस्ट मास मान लिया, एम जीरो मान लिया। उस कंडीशन में m one by m zero is equal to zero हो जाएगा ये रेस्ट मास में, one by under root one minus u one square by c square. या इसको सिंपल कर लें, M is equal to M zero by under root one minus U one square by C square और simply M one is equal to M zero by under root one minus V square by C square. ये फाइनल फार्मूला निकला। This is Mass Variation With Velocity. ये फार्मूला है हमारा Mass Variation of Velocity का, जो ये प्रूव करता है कि मास वेलोसिटी के साथ धीरे धीरे इंक्रीज करता जाएगा। अब इसकी कुछ हम कंडीशन देख लें, केसेस देख लें, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट केसेस। पहला देख लें, when v is very less, यानी कि v की वैल्यू वेलोसिटी अगर c से बहुत कम है, जैसा कि हम लोग के नॉर्मल लाइफ में होता है, उस कंडीशन में m is equal to m zero होगा, यानी कि मास में कोई चेंज नहीं होगा, no any change in mass. Normally अगर वेलोसिटी बहुत कम है तो इस इक्वेशन का कोई मतलब नहीं रहता है, लेकिन अगर वेलोसिटी बढ़ती है, यानी कि when v approaches to c, imagine कीजिए कि v अगर c के बराबर हो जाए तो क्या होगा, then मास जो होगा वो m zero by in zero हो जाएगा, यानी कि इनफाइनाइट, अनडिफाइंड, अनडिफाइंड हो जाएगा। इसका मतलब कि अगर किसी ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी c के बराबर हो जाए तो उसका मास इनफाइनाइट हो जाएगा, जो कि संभव नहीं है, which is not possible in any way, which is not possible. Thus no anybody can move with speed of light. ये इसका कॉन्सिक्वेंस है कि thanks.